जय हिंद दोस्तों, AOC Centre Secunderabad का फुल पीडीएफ चार्ट आपको एक्सप्लेन करूंगा बहुत ही सटीक जानकारी के साथ में। दोस्तों अगर आप भर्ती में जाना चाहते हैं तो पूरे वीडियो को अंत तक देखिए ताकि कोई भी डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड और बाकी जानकारी अधूरी ना रह जाए, ताकि वहां पे जाके आपको रिजेक्ट होना पड़े। प्रियोरिटी किस सेंटर को मिलेगी और दोस्तों यहाँ पे selection procedure, date of birth में वेरिएशन, डॉक्यूमेंट कौन कौन से लेके जाने हैं, बोनस मार्क्स से लेके कोरोना रिपोर्ट कौन सी लेके जानी है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा कि नहीं, सारे डाउट आपके इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे AOC सेंटर के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं AOC सेंटर का ये जो चार्ट है, यहाँ पे दोस्तों uhq enrolment की भर्ती है और कौन-कौन सी ट्रेड अप्लाई कर पाएंगे दोस्तों इसमें, इसमें होंगी सोल्जर टेक्निकल एटी, सोल्जर और यहाँ पे सोल्जर क्लर्क एसकेटी, ट्रेडमैन आठवीं पास दसवीं पास, सोल्जर जीडी के अंदर दोस्तों एसएचजीडी, SHT और डीएमटी। यहाँ पे आपको बता दूं SHT का मतलब है यहाँ पे दोस्तों स्टोर हैंडलिंग टेकिंग, डीएमटी का मतलब है दोस्तों यहाँ पे ड्राइवर मैकेनिकल ट्रांसपोर्टेशन की यहाँ पे भर्ती है, यानी कि उसको ड्राइवर बोला जाता है। ठीक है, इसके बाद में ये भर्ती आपकी चलेगी दोस्तों 18 जनवरी को थापर स्टेडियम में सुबह 6 बजे आपको पहुंचना होगा फुल्ली डॉक्यूमेंट के साथ में। इसके बाद दोस्तों soldier technical technical ammunition examiner any state tenth pass eighth pass में जो ट्रेडमैन है दोस्तों उसके अंदर है आर्टिशन मेटलर्जी, मतलब जो लोहे से रिलेटेड काम होता है, लोहार टाइप से, उस टाइप का काम है। सपोर्टिंग स्टाफ ईआर यानी कि दोस्तों इक्विपमेंट रिपेयर, ठीक है, हाउसकीपर और चीफ, चीफ का मतलब है दोस्तों यहाँ पे कुक से, ठीक है। इसके बाद सोल्जर जनरल ड्यूटी में भी दोस्तों मैंने जैसा बता दिया आपको SHT driver MT के बारे में। इसके बाद एज लिमिट की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे clerk SKT tenth pass eighth pass के जो ट्रेडमैन है इनकी दोनों की एज है साढ़े सत्रह से तेईस, बाकी जनरल ड्यूटी के लिए है साढ़े सत्रह से इक्कीस साल की एज लिमिट। पढ़ाई की बात करें तो सोल्जर टेक्निकल अम्यूनेशन एग्जामिनर के लिए दोस्तों tenth plus two pass, fifty percent aggregate के साथ में आपको फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होना चाहिए, फोर्टी परसेंट हर सब्जेक्ट में मार्क्स होना चाहिए। क्लर्क एसकेटी के लिए दोस्तों टेंथ प्लस टू होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम में, जैसे कि आर्ट कॉमर्स साइंस साठ प्रतिशत मतलब फर्स्ट डिवीज़न में पास और जो है पचास प्रतिशत हर सब्जेक्ट में मार्क्स होना चाहिए। ट्रेडमैन टेंथ पास के लिए दोस्तों टेंथ आपको सिंपल पास थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स और ट्रेडमैन आठवीं पास के लिए एट्थ सिंपल पास थर्टी थ्री हर सब्जेक्ट में मार्क्स होने चाहिए। जनरल ड्यूटी के लिए दोस्तों आपके दसवीं में फोर्टी फाइव प्रतिशत का एग्रीगेट और तैंतीस प्रतिशत हर सब्जेक्ट में मार्क्स होने चाहिए। दोस्तों रनिंग तो आपको पता ही है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की होगी। इसके बाद नाइन फीट डिग जिग जैग और पुलअप्स होंगे और यहाँ पे कुछ स्टेट वाइज छूट दे रखी है और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दोस्तों ये जो छूट मिल जाएगी, रिलैक्सेशन भी मिलेगा दोस्तों। किसको मिलेगा रिलैक्सेशन फिजिकल स्टैंडर्ड में? वो है सन ऑफ वारविडो और एक्स सर्विसमैन के बेटों को, नेशनल इंटरनेशनल लेवल जो आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन है उनको। और दोस्तों यहाँ पे कैंडिडेट जो सोल्जर टेक्निकल कैटेगरी के लिए हैं जो कि health from central Dadra Nagar Haveli, उनको भी यहाँ पे चेस्ट में सिर्फ छूट मिलेगी एक सेंटीमीटर की। तो ये हो गया रिलैक्सेशन। अब बात करते हैं प्रियोरिटी कौन से सेंटर को मिलने वाली है दोस्तों इसके अंदर।
फर्स्ट प्रायोरिटी दोस्तों दी जाएगी यहाँ पे own regiment corps battle casualty liberalise family pension AOC only, यानी जो आर्मी ऑर्डिनेंस कोर के ऑन रेजिमेंट वाले हैं और जो बैटल कैजुअलिटी और पेंशनर फैमिली है उनको दी जाएगी। इसके बाद सेकंड प्रायोरिटी दोस्तों own regiment corps disability pensioner और स्पेशल फैमिली पेंशनर को दी जाएगी AOC के बच्चों को। थर्ड प्रायोरिटी दोस्तों यहाँ पे दी जाएगी own regiment centre serviceman ex serviceman AOC centre वाले को। इसके बाद दोस्तों फोर्थ और फिफ्थ जो है वो दोनों दी जाएगी नॉन AOC वालों को, अदर सेंटर्स को यहाँ पे प्रायोरिटी दी जाएगी। दोस्तों इसके बाद करते हैं मैरिटल स्टेटस की। तो दोस्तों आपकी एज अगर अट्ठा इक्कीस साल से कम है तो दोस्तों यहाँ पे आपको जो है इसके लिए क्या करना होगा कि इसमें आपको डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करने होते हैं अनमेरिड सर्टिफिकेट का। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको बता दूं कि सिलेक्शन प्रोसीजर किस प्रकार से होगा। तो सिलेक्शन प्रोसीजर के अंदर दोस्तों यहाँ पे 1.6 किलोमीटर की रनिंग पहले होती है, इसके बाद फिजिकल मेजरमेंट होगा, डॉक्यूमेंट चेक होंगे, मेडिकल एग्जाम होगा, फिर एडमिट कार्ड देने के बाद आपका कॉमन एंट्रेंस टेस्ट 28 फरवरी को लिया जाएगा तेलंगाना। और यहाँ पे डिटेल हो जाएगा दोस्तों, हेडक्वार्टर तेलंगाना आंध्रा सब एरिया में। आपको बता दें बारहवें नंबर पे दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो लोग कैंडिडेट जो रिजेक्ट हो जाएंगे इनमें से किसी भी टेस्ट में उसको जो है फाइनली रिजेक्ट माना जाएगा। और यहाँ पे तेरहवें नंबर पॉइंट पे परमानेंट टैटू नॉट अलाउड, ठीक है, तो परमानेंट टैटू आपकी बॉडी में नहीं होने चाहिए, छोटे मोटे टैटू कहीं हैं तो वो चल जाते हैं मगर दिखने वाले टैटू बड़े नहीं होने चाहिए। Variation in date of birth आपको बता देते हैं, तो वो जो है दोस्तों तीन सौ छाछठ यानी एक साल के बीच के अंदर वाली अगर डेट ऑफ बर्थ और आपके इसमें वेरिएशन है आपके सर्विस डॉक्यूमेंट रिलेशन सर्टिफिकेट में, तो उसको माइनर वेरिएशन बोल के एक्सेप्ट किया जाएगा, मगर इससे ज़्यादा वाले को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। Variation candidate name and father name mother name, तो दोस्तों जैसा कि आप सर्विस डॉक्यूमेंट और रिलेशन सर्टिफिकेट के अंदर आपका नाम पिता का नाम के अंदर कोई वेरिएशन है, सरनेम में वेरिएशन है, तो छोटा मोटा वेरिएशन चलेगा, मगर जैसे नाम ही अलग है तो फिर वो भी नहीं चलेगा। इसके बाद दोस्तों डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट भर्ती के दौरान डॉक्यूमेंट। तो दोस्तों यहाँ पे एजुकेशन सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है, मार्कशीट वगैरह सभी की फोटोकॉपी जीरोक्स करवा के लेके जानी है। इसके बाद relation certificate as per format दोस्तों आपको लेके जाना है, रिकॉर्ड से इशू होता है। इसके बाद दोस्तों आपको एक एफिडेविट बनवा लेना है जिसके अंदर सारा सब कुछ लिखा होगा आपका जो है एजुकेशन सर्टिफिकेट से रिलेटेड, और उसके अंदर सारा मतलब उसको ओवरऑल जो है एक एफिडेविट बोलते हैं, वो दस रुपये के स्टाम्प पेपर पर आपको बनवा के लेके जाना है। कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है, कॉलेज स्कूल या सरपंच के द्वारा जो बनता है, छः महीने के अंदर उसकी वैलिडिटी होनी चाहिए, मगर यहाँ पे इन्होंने एक साल भी लिखा हुआ है, ठीक है दोस्तों, तो छः महीने वाला ही बनवा के लेके जाएं, ज़्यादा वैलिड रहेगा। अगले पॉइंट में दोस्तों caste and residence national nativity certificate जो कि आपका मूल निवासी है वो आपको लेके जाना है दोस्तों। और इसके बाद में आपको यहाँ पे बता दें इन केस आपकी एज जो है अठारह साल से कम है तो एक विलिंगनेस सर्टिफिकेट बनता है दोस्तों, उसमें आपके पिताजी साइन करते हैं, सरपंच का साइन होता है, ताकि आपको उसमें रहता है कि आपकी एज अठारह साल से कम है, हमारा बच्चा अलाउ है रैली भर्ती देखने के लिए। अगला बता देते हैं दोस्तों, आपकी मैरिड इक्कीस साल से कम है तो आपको मैरिज सर्टिफिकेट एक प्रोवाइड करना होगा। एनसीसी अगर एबीसी सर्टिफिकेट है आपके पास या फिर आरडी परेड आपने अटेंड की है आपको वो सर्टिफिकेट लेके जाना है। ए सर्टिफिकेट के लिए पाँच नंबर, बी के लिए दस और सी के लिए आपको एग्ज़ाम माफ़ कर दिया जाता है। क्लर्क और जीडी जीडी और ट्रेडमैन के लिए क्लर्क में आपको एडिशनल बोनस मार्क्स मिल जाते हैं। इसके बाद चौबीस कॉपी फोटोग्राफ की आपको लेके जाना है। रिसेंट फोटोग्राफ मतलब दो तीन महीने के अंदर के होने चाहिए। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे कैंडिडेट को जो है अनमेरिड होना चाहिए इक्कीस साल से कम के लिए, तो इस इस तभी आपको वहाँ पे अप्लाई करने दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों आधार कार्ड, पैन कार्ड और अपने बैंक की पासबुक आपको लेके जानी है। यहाँ पे आपको आगे बता दें दोस्तों कि अगर डॉक्यूमेंट में कोई भी फॉल्स है या फिर गलत है तो आपको वहाँ से हटा दिया जाएगा। अगला जो जनरल गाइडलाइन दोस्तों यहाँ पे दी हुई है जो कि आपको ध्यान देना है पूरी भर्ती के दौरान, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो AOC सेंटर है इसमें कॉमन एंट्रेंस टेस्ट लिया जाएगा, स्क्रीनिंग बोर्ड होगा और ये सारी दोस्तों ये तो उनकी बातें हैं कि क्या क्या इसमें किस तरह से प्रोसीजर होगी। कॉशनरी नोटिस जो है वो इंपॉर्टेंट है दोस्तों आपके लिए। तो कैंडिडेट को दोस्तों यहाँ पे वार्न किया जाता है किसी को पैसे नहीं देना है, आर्मी ऑथराइज को अंदर नहीं आने दिया जाएगा। इसके बाद में दोस्तों एलिमेंट मिडिल मैन टॉट्स से सावधान लेने के लिए बताया गया है। इसके बाद दोस्तों इंपॉर्टेंट है air force, navy, paramilitary forces को लिए यहाँ पे अवेलेबल वैकेंसी नहीं है। ओपन कैटेगरी की बात करते हैं दोस्तों, जो कि बच्चों को बहुत दिनों से इंतजार रहता है, तो ओपन कैटेगरी स्पोर्ट्समैन के लिए है, साथ ही साथ दोस्तों म्यूजिशियन के लिए भी यहाँ पे ओपन कैटेगरी है, जो कि मिलिट्री बैंड के बारे में कोई भी इंस्ट्रूमेंट बजाना जानते हैं वो लोग जाके डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं दसवीं पास की मार्कशीट के बेसिस पे, ठीक है दोस्तों। इसके बाद में जो लोग ओपन कैटेगरी देखना चाहते हैं स्पोर्ट्समैन से, वो basketball, football, volleyball, kabaddi, handball, hockey, swimming, wrestling, boxing, athletics इतने गेम में माहिर होंगे, नेशनल इंटरनेशनल का सर्टिफिकेट होगा तो वो भी अप्लाई कर पाएंगे दो साल के अंदर वाला। आगे बता देते हैं दोस्तों, आगे यहाँ पे डी नंबर पॉइंट पे लिखा हुआ है कि स्पोर्ट्समैन को 15 जनवरी को सुबह छः बजे वहाँ पे ट्रायल के लिए रिपोर्ट करना होगा, बाकी 18 जनवरी को सुबह छः बजे रिपोर्ट करना है थापर स्टेडियम सिकंदराबाद में। दोस्तों आगे आप यहाँ पे बता देते हैं कि ऑल राइट रिजर्व ये इनकी वो हो गई कॉशनरी। इसके बाद में दोस्तों कोविड नाइन्टीन का एडवाइजरी, यहाँ पे ये चीज़ सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली है आज की डेट में कि कोविड नाइन्टीन की क्या एडवाइजरी जारी की है। तो आपको दोस्तों यहाँ पे कोविड नाइन्टीन के लिए जो है रैली में मैंडेटरी है कोविड नाइन्टीन की रिपोर्ट, मेडिकल सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना होगा दोस्तों आपको, वो भी आईसीएमआर की अथोराइज लैब से, और वो भी सिर्फ दो दिन के अंदर वाला, यहाँ पे टू डेज लिखा हुआ है। इसके बाद नो रिस्क सर्टिफिकेट, दोस्तों नो रिस्क सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पे, सारे सर्टिफिकेट आपको वहाँ पे मिल जाते हैं। इंस्टॉलेशन ऑफ एप्लीकेशन, कौन कौन सी एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करनी, आरोग्य सेतु और एक को, कोवा ऐप करके आता है, वो दोनों ही आपको घर से निकलते टाइम डाउनलोड कर लेना है ताकि आप रास्ते में किसी के बीच में आते हैं तो वो पता लग जाएगा। आगे दोस्तों यहाँ पे कैंडिडेट के पास में कोई भी सिम्टम है कोविड नाइन्टीन के तो आपको स्टेशन में नहीं आना है। इसके बाद में आपको वापस भेज दिया जाएगा अगर आपको फीवर, कोल्ड, कफ या रनिंग नोज के बारे में कोई डिटेक्ट करते हैं तो कैंडिडेट को दोस्तों यहाँ पे ट्रैवल करने के लिए मना किया हुआ है कंटोनमेंट जोन में, ठीक है। इसके बाद में डू एंड डोंट्स के बारे में भी बता दें सो दोस्तों क्या करना है क्या नहीं करना पूरी भर्ती में आपको। तो यहाँ पे पूरी भर्ती में आपको मास्क पहनना है, रिप्लेस मास्क मतलब मास्क को रिप्लेस करते रहना है, रेगुलर हाथ वॉश करना है, मेंटेन लिस्ट डिस्टेंस रखना है आप लोगों को, मेंटेन गुड रेस्पिरेटरी हाइजीन मतलब सांस जो छींकते वगैरह हाथ में रुमाल का यूज़ करना है। दोस्तों यहाँ पे आगे लिखा हुआ है अगर आप बीमार हो तो आपको इन्फॉर्म कर देना है तुरंत, और आपको दोस्तों finally be supportive, be care, alert and safe, ठीक है दोस्तों, ये सभी बोलते हैं, तो आपको इन सब चीज़ों को ध्यान देना है। दोस्तों मुझे नहीं लगता कि कोई भी डाउट बाकी रह गया होगा AOC Centre Secunderabad की इस रैली भर्ती के बारे में। ऐसे ही एक्सप्लेन चार्ट पाने के लिए दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं लेटेस्ट जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।